आप देखने तेजखवर 24 और वक्त है खवरों का मध्यप्रदेश राज विधिक सेवा प्रधिकर और जबलपुर के निर्देश पर राष्ट्रिय लोक अदालत का आयोजन आज जिला न्यायाले रिवा में किया गया इसके अलावा तहसील इस्तर के भी न्यायाले उमें लोक अदालत का आयोजन किया गया आज सुबह साढ़े दस बचे इसका उधगाटन किया गया इस दोरान लोक अदालत में 18,630 प्रकरण निराकरण के लिए रखे गये हैं इसके लिए जिले भर की 45 खंड़ पीट तयार कर पीठा सीन अधिकारी की नियुक्ति कर रखे गए प्रकरणों को लोक अदालत के दोरान तथा प्री लिटिगेशन के प्रकरणों का निराकरण किया गया लोकदालत के प्रक्रणों के निराकरण के लिए जिला स्थर पर और तहसील स्थर पर अलग-अलग खंड़ पीट बनाई गई इस संबन में बताया गया कि कुटूंब नियायाले में प्रक्रणों की सुनवाई जिला एवं सिस्तर नियाधीश आरसी वाशड़े प्रथम खंड़पीट स्वयाम करेंगे हलाकि इस बार की लोक अदालत में तेजगर्मी और धूप का सर साफ नज़र आया और लोगों की संख्या कम नज़र आई आपकर राज कुमारी गुप्ता जा समस्य बताई है अब बताई है चोटी दुकान खोले है लागडाव में घरवाला कनेक्शन हमारे पास आए बोलना हम कैंस्टर के मरी है हमारे आदमी को चुनाई नहीं नहीं देता छोटी सी दुकान कर लिए है लागडाव में पुछ त तो यदो इसाजर नोटि सा गई कब नोटिस आई हैं और तरह हैं तरिक जाया है ये तो यसकी सिकायत अभी आपनी किये गए खा ai आई किया है निवानक लिए आए आए हैं लोग अदालग में आए हैं क्या समस्य लिए लोग अदालग में नोटिस की इतहाजी है क्या कि नोटिस आई रहे हैं यह कहीं दोड़ी कई है कानक्सन जो गुगा काई रहे हैं लेले घर बना बत रहे हैं लाइट दोग लगाए रहा है बिल कनक्सन घर के खराए है है और वहीं दोड़ी के घर बना रहा है यह पड़के लाइटे के दिल सगला देया के जहां आन तुबबबा दाते हैं यहां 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 रहे हैं लोग अदालग में देखिए यह जो लोग अदालत मतलब रिवा जिले में भी रिवा के अंतरघत ये लोक अधालत है जिसमें कया है कि हमारे दो टाइब के प्रक्रण आते हैं तसना प्रक्रण तो ये का कि कहा त werden लिवर कोर्ट के हो जाती है और को पहले जो केशन नहीं होते हैं इसको प्रिलटीगेशन बोलते हैं और उसमें और जो कोर्ट के केस बना हुआ है हम जो कोड के अंदर हो गया है कि अलब कोड के से रजिस्टर हो गया हम 20 प्रेस्ट जो भी सिविल दायत है हम उसमें 20 प्रेस्ट छूट दे रहे हैं और जो प्री लिटीगेशन की केस हैं उसमें हम 30% की छूट दे रहे हैं हम यह कोशिस कर रहे हैं कि मतलब ज करोड की मुझे वसूल करना है उसमें हम लोग छूट भी दे रहे हैं तो मैं यहीं आपके माध्यम से संदेश देना चाहता हूं कि सभी भोगता यह जो भी केस बने हुए हैं ज्यादे ज्यादा इस लोक अदालत का फायदा उठाएं यह कब तक मेरा थानों तक 2020 से पहले के निए कि 2020 के बात है तो हमारी जो हर दो महने तीर महने में लोक अदालत लगती रहती है वह कंटिनुवस प्रोसेस है अलब यह हो सकता है करेंट भी हो और पिछले जो पिछले लोक अदालत में जो फायदा नहीं ले पाए होंगे जो भी जाहा कि अपना निराकरण नहीं करवाया होगा इसलिए उनको नोटिस गई होगी है